हलो दोस्तों आज हम यहां पर बात करेंगे कोठारी पैट्रो केमिकल्स लिमिटेड से लेटेड नाइंटी थी रूपीज का स्टॉक है क्या यह स्टॉक आपके दो सो रुपे तक जा सकता है इसलिए यहां पर यह वीडियो बनाई जा रही है अधाकि आपको यहां पर बताया जा सके एक अच्छा शेयर यहां पर नजर आता है वीडियो में सब चीज यहां पर इस से लेटेड इस पर्टिकुला कंपनी से लेटेड जानेंगे बट उससे पहले रिक्वेस्ट है कि आप चैनल पर लास्ट तक बने रही है वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब बैल कोर्स के तुरू सीखेंगे तो एडवांस सीखेंगे वीडियो में तो हम आप बाकी चीज़े बताती बताते हैं तो आप क्या कर सकते हो यह नंबर है पर से थीरी मंज की इनडोल्डिंग है और चीज़े काफी बहत्री और डीपली यहाँ पर समझाए जाएगी और इतने आसान तरीके समझाए जाएगी कि एक बार सीखने के बाद आपको किसी की ज़रूरत ने पड़ेगी और बस एक साल का एक्सपीरियोंच ज़रूर पर आप भागेंगे याद रखिए घोडे की तरह है इसके लावा वाटसप ग्रूप है बारे सुरुपे पर मन्त आप यहां पर देखे हमारे वाटसप ग्रूप में एड हो सकते हो जहां पर हम अच्छे-च्छे स्टॉक्स अपके लिए यहां पर पेश करते रहते हैं और अल है पॉसमें यहां पर यहां यहां आपर देखे इन कह जो प्रोड किया है उसमें पोडॉपनि कहां नजर आती है उच्छी कंपनी आपर नजर आती है डिबॉर्ट लेन नीख यहां पर आप देख लिए अची आपन के क्लाइंट भी है है यहां पर सारे की सारे क्लाइंट है रिवेन्यु कंपनी का अच्छा खासा आता है मार्किट प्रजेंस की बात करें तो कोठारी जिसे KPL के नाम से जाए जाता है active PIV manufacturing in India and meet around 80% of the domestic demand जो भारत की 80% demand है उसे पूरा का पूरा यहां पर capture करके रखता है तो अच्छी घाजी company है यह ओके इनके products के अगर हम बात करें तो यहां पर इनकी website पर विजिट करिएगा तो इनके products दिखाई दे जाएंगे य इनके industry में काम आते हैं तो यहां देखें यहां पर क्या construction chemical and rubber ओके जितने भी यहां पर टायर वागर आने वाली company है वो इनके products यूज करती है इनके products यूज होते हैs sealants and यह अलग से companies हो गई stanch and ceilings, adhesive, glue, lubricant तो यहां पर अच्छा कासा company काम करती ही नजर आ रही है हर emotionally अच्छे कासे industries में है और यह सारे industry यहां पर क्या है काम की industry है अब बात करते company को देखें सबसे पहले तो 551 करोड रोपे का market cap है तो microcap share है ठीक है और बहुत छोटा सा यहां पर share नजर आता है PE ratio की बात करें तो 14 का PE है industry का PE 11 का है ना महंगा है ना सस्ता है as well as बात करें PE के बेस पर कभी काम करना भी नहीं होता बट याद रखिए हमेशा कहा जाता है ROC ROE देखिए तो आपको अच्छा लगेगा ROE यहां पर 22% के आसपास है जो की अच्छी बात है debt की बात करें 12% का debt है किसी तरीके की यहां पर कोई pleasing नहीं है 101 रुपे का इसने high लगाया था 93 पर share चल रहा है intrinsic value देखिए 169 की intrinsic value भी नज़र आती है maximum chart pattern आप देखोगे तो कभी यहां पर आप देखिए volatility रहती है क्यों क्योंकि microcap share है तो volatility रहेगी बट याद रखिए share जब तक अच्छा कर रहा है तो उस उसमें share में बने रहना एक अच्छी बात रहती है क्योंकि यहां पर पैसा तब ही बनता हुआ नज़र आता है अब यहां पर हम बात करें company की तो यहां पर देखिए company का highest ever तो यहां पर पिछले 2-3 quarter से revenue आ रहे है साथ में net profit की बात करें तो यहां पर net profit भी देखोगे 13 क्रोड रुपे का यहां पर highest ever revenue आ रहा है जो कि quarterly yearly दोनों basis पर अच्छा खास है इसके इलावा margin की बात करें highest ever margins आते हुए दिखाई दे रहे है और इस बार के भी जो margin है मुझे लगता है कि अच्छे खासे margins आते हुए दिखाई देंगे और यह share फिर उसी में यहां पर निकलता हुआ नजर रहेगा यहां पर yearly basis पर देखोगे तो ठीक ठाक प्रदरिशन यहां पर company ने किया 4 क्रोड सो 40 क्रोड का यहां पर सफर किया है profit में रिजर्फ की बात करें company के रिजर्फ एक करोड सो 133 करोड में तब्दील हो गए ना के बराबर चोटी सी यहां पर बॉराइंग है और working for gas में 3 करोड रुपे भी लगा रखे investment 41 करोड कैश की बात करें तो लगबग 14 करोड रुपे के आसपास का cash भी पड़ा हुआ है यहां पर आप देखो के positive cash flow हमेशा रहा है जो की अच्छी बात हमेशा मानी जाती है और यहां पर हम बात करते है कि share holding pattern कैसा है तो share holding pattern देख लेते हैं तो public के पास यहां पर promoters के पास कितने 70% के share यहां पर है 70.98% के share इसके इलाबा बात करें FIHDIS नाक के बराबर यहां पर है थो पर और हम बात करें तो share यहां पर काफी attractive काफी अच्छा नजर आता हुआ दिखाई देता है अब बात करते हैं यहां पर result की तो result company के कभी भी आ सकते है अब कोई date आई नहीं है बड़ जासी result आएंगे तो चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी अब बात करते है चार्ट क यहां पर कहह रहे है कि चार्ट को यहां पर कह रहे है कि share को ले लिया जाए यहां पर कहता उएं कि मैं 200 के पाड़ जाऊंगा तो इससे हम बात करें chart से एलेटर आप से request चानल को subscribe bell icon को ही टार की notification कौन करेंगा इसने 2022 में उसका आधे गिरावाट हुई, यहाँ पर देखिए, श्टेज 3 थी, श्टेज 4 आई, श्टेज 1 के बाद, श्टेज 2 दुबारा शुरूर, और यह शेर अभी श्टेज 2 में नजर आता है, और काफी अच्छा है, यहाँ पर अट्रेक्टिव नजर आता है, वो सारी चीज़े हैं, जो मैं यहाँ पर अभी आपको बता नहीं पाऊँगा, बट अगर कोर्स करोगे तो यहाँ पर पता चलेगा, और आपको पता चलेगा, कि यह एक परफेक्ट प्लेस है खरीरने के लिए, बट अगर हम बात करें, बाइंग सालिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं अगर कोई यहाँ पर पोजिशन बनाना चाता है, तो यहाँ पर पोजिशन बना सकता है, एक 90 रुपीज का स्टॉप लगा के, यहाँ पर एक पोजिशन बना सकता है, मुझे लगता है कुछ दिन, 2-4-5 दिन यहाँ पर एक कंसॉलिडेशन होगा, और इस कंसॉलिडेशन का जैसे ही यह शेयर निकलेगा, तो यहाँ पर सबसे पहले टारगेट इसके 101 का जो हाई था अभी फिलहाल में 52 वीक हाई वोंप पोचेगा, उसके बाद शेयर यहाँ पर अपना 124 रुपे का लेबल यहाँ पर पोजाता हुए नजर आएगा, तो हम रिटर्न की अगर बात करें तो लगबग लगबग, 33% के रिटर्न तो यह हो गए, बढ़ 33% पर चीज़े रुखने ने वाली, क्यों, क्योंकि यहाँ पर इस कौर्टर के रिजल्ट जैसे कि मैं कहा रहा हूँ कि अच्छे आते हुए नजर आ सकते हैं, एक आत कॉर्टर के तो यह यहाँ से निकल जाएगा, इस्टेज 2 में चल रहा है, और यहाँ पर जिस तरीके का प्राइस वॉल्यूम एक्शन होता हुए नजर आ रहा है, वो मुझे बताता है कि यहाँ पर एक अच्छा खासा हाई भी बनाता हुए नजर आएगा, यहाँ आप देखोगे, तो एक कविध हैंडल पैटर बनता हुए नजर आ रहा है, ठीक है, जिसके यहाँ पर टारगेट की, अगर हम बात करें, यहाँ पर एक अच्छे खासर टारगेट यहाँ पर आपके बनता हुए नजर आते हैं, तो 33% यह बता रहा है, 42% यह बता रहा है, प दूसरी बात यहाँ पर चीज अच्छी नजर आती है, तो थोड़ा सा रिस्क लेना बनता है, ताकि पैसे भी उसी तरीके से बनता है, So, thank you so much, God bless.